नमस्कार, कैसे हैं सभी लोग? बढ़िया हैं। हमारे बहुत सारे दर्शकों ने एक निवेदन किया, गुरुजी कोई देहाती मंत्र बताइए तंत्र काट के लिए। तो ये वही समझदार लोग हैं जो देहाती मंत्रों की ताकत को समझते हैं। अतएव ये बहुत ही पावरफुल रहता है। लेकिन आज अफसोस की बात, बहुत सारे दर्शक बड़े-बड़े अनुष्ठानों के पर ही भरोसा रखते हैं। प्यारे दर्शकों, जो बड़े-बड़े अनुष्ठान, बड़े-बड़े जप तप जो कार्य नहीं करते, वो छोटे-छोटे टोटके, छोटे-छोटे उपाय और देहाती शाबर तो पूछो मत। आज उसी साबर मंत्र में से एक देहाती शाबर में मंत्र बताने जा रहा हूं। बहुत सही समय है। ऐसे इस मंत्र को ग्रहण में, दीपावली, दशहरा, होली इत्यादि में आप रात को एक घी का चिराग जलाकर 108 बार तुलसी की माला से आप इसका जाप दक्षिण मुख होकर कर लेना है, ये सिद्ध हो जाएगा। सिद्ध मतलब आपको बगैर रुके ये मंत्र बोल ले जाए, कंठास्थ हो जाए। सिद्ध होने के बाद इस मंत्र से कैसे तंत्र बाधा किया हुआ रोगी सामने आएगा, उसके पांव से सर तक का एक धागा नापें और इसी मंत्र को पढ़कर 25 टुकड़े, 25 बार मंत्र पढ़ना, 25 टुकड़े करके वो धागा जला दीजिए। उसी समय उसके ऊपर किया गया तंत्र मंत्र सर्वनाश हो जाएगा, यानी मिट्टी हो जाएगा। कैसा भी तंत्र किया हुआ, प्रयोग किया हुआ सामने आया व्यक्ति का कपड़ा मिल जाए, उसी कपड़े पर से, अ, कपड़े को लेकर उसके सर से 7 बार उतार कर इस मंत्र को पढ़कर आप जमीन पर रखकर कपूर से जला दें। वो जब जलने लगे तो एक डंडे से उसको 7 बार बोलकर पीट देंगे। तो इससे जानते हो क्या होगा, उसका तंत्र तो कटेगा, लेकिन जिसने तंत्र किया उसके शरीर पर उस देखना तुरंत ही इसके निशान पड़ जाएंगे, उसके दर्द वो फिर कोई सही नहीं कर पाएगा, जीवन भर उसको दर्द ही रहेगा। क्योंकि उसने भी दर्द किसी को दिया तो उसको भी पीड़ा होनी चाहिए। बुरे काम का बुरा नतीजा, क्यों भाई? अरे हाँ हाँ समझ गए। तो ये चीज है। इसी मंत्र को आप किसी को लौंग के ऊपर, पानी के ऊपर पढ़कर दे देंगे, छोटी मोटी बाधाएं तो यूं चुटकियों में चली जाएंगी। तो प्यारे दर्शकों, इस मंत्र को बड़ी पवित्रता के साथ एक वस्त्र पहन के करना चाहिए, कोई आपको देखे टोके ना। इसे बोलते हैं मंत्र जगाना। मंत्र हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहे हैं, लेकिन एक बार उच्चारण करके मैं बता दे रहा हूं। ओम काली रक्त जिभ्या बजा दे ताली, काटा रे काटा जादू काटा टोना काटा मंत्र काटा जीव मानुष मसान के काटा जरी मरी परी देव किन्नर भूत प्रेत का काटा 72,000 दोष नजर बाधा को काटा महाकाली दौड़ री, महाकाली दौड़ री पड़ी महादेव की पीड़ा देख काट काट छांट छांट मार माटी दुहाई बेमंती काली की।
इसको आपको बोलना है, बहुत ही पावरफुल है, इसको आजमाइए। आजमाने की कोई ज़रूरत ही नहीं, आजमाना उसे जाता है जिसके ऊपर विश्वास ना हो। ये बहुत ही पावरफुल है, क्योंकि ये हमारा जब मैं 8-9 वर्ष की उम्र का था तभी मुझे प्राप्त हुआ था। इसको बहुत सारी बार मैंने प्रयोग किया और हमारे कमेंट में बहुत सारे दर्शक थे, उनके निवेदन पर मैंने अपने लाइब्रेरी से अपनी पुरानी किताबों संग्रह में से, डायरी में से ये निकाला, जो मेरे अद्भुत प्रयोग किए टोटके, टोने टोटके की संग्रह है, उसमें से निकाला, तब मैंने ये दिया। वो बहुत शुभ समय इन्होंने डिमांड किया, चूंकि ये दीपावली का समय बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। सुनिए सुनिए, अभी जाइए नहीं, बहुत जरूरी बात। दीपावली में हमारे यहाँ छल्ला बन रहा है, जैसे ये मैंने पहना, ये तो हमारा छल्ला 9 साल पुराना है। एक बार ले लीजिए, जब तक जीवन है पहनिए, ये नहीं कि हर साल मंगाइए। हम 5 साल से छल्ला बना रहे हैं, जिसमें हाथी की जंजीर, मछली का कांटा, नाव का कांटा, राजद्वार का कांटा, किन्नरी कांटा, ये सब मिला के बनाते हैं। शुद्ध सिद्ध करने के बाद बाई कोरियर, बाई पोस्ट द्वारा अपने हम दर्शकों को देते हैं जो लेना चाहते हैं। आप हमारे अगर चैनल पे आज पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो आपसे निवेदन है, हमारे चैनल को ढंग से शुरू से देखिए और पिछली दीपावली के जो चैनल्स हैं, जो वीडियोस हैं, जो उपाय हैं, उनको जाके देखिए, आपको पता चल जाएगा। तो ये छल्ला आपको हर नकारात्मक ऊर्जाओं से सुरक्षित रखता है, इसको ध्यान रखिएगा। तो जो लोग लेना चाहते हैं इसे, तो हमारा व्हाट्सअप नंबर 8726153903 पर ऑर्डर दे सकते हैं। ध्यान है, व्हाट्सअप पे सिर्फ जिन्हें मैं साधना सिखाता हूं या जो जिनको मैं सामग्री देता हूं उन्हीं का संपर्क सूत्र रखता हूं। किसी प्रकार की बाधा, किसी प्रकार की जानकारी लेना हो तो हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर है, आप उस पर जाकर कॉल कर सकते हैं। सुबह 9 से शाम को 5 बजे तक, रविवार को छुट्टी। बाकी एक निवेदन है कि आप ये दीपावली जानते हो क्या है? मात्र दीपक जलाने से उजाला कर दिए तो ये दीपक जलाने से दीपक जो आप उजाला कर रहे हैं, यही एक दिवाली नहीं है। आपको उजाला करना है उस घर में, उस हृदय में, उस परिवार में जहां किसी न किसी नकारात्मक विचारधाराओं को लेकर उसके परिवार वाले अंधेरे में हैं। एग्जाम्पल, अगर आपकी आदत नहीं सही, दारू पीते हो, नशा करते हो, चोरी डकैती, जो बुरी आदतें हैं, संकल्प लीजिए दीपावली वाले दिन कि इसको त्याग रहा हूं अपने मां बाप के सामने, और आज से हाथ में दीपक लेके कि आज से मैं इन तमाम बुराइयों को अपने इस जीवन ज्योति सूर्य के समान जलने वाले दीपक की रोशनी से उनको मैं अंधेरे में डाल रहा हूं, वो कभी अब दिखाई नहीं देंगे इस उजाले के सामने। मतलब अपनी बुराइयों को त्याग दीजिए और खुशियों का एक दीपक जलाइए, अच्छाइयों का एक दीपक जलाइए, जिससे आपके परिवार खुश हो और उनको दीपावली में एक बड़ा आपका पुरस्कार यानी तोहफा और एक गिफ्ट हो। तो जो लोग अपने माँ बाप को गिफ्ट देना चाहते हैं, अपने माँ बाप को सामने बैठा के उनके हाथ पांव दबाते हुए, प्रणाम करते हुए, पूजन करते हुए कह दें, मम्मी पापा आ, मैंने आपका दिल इतने वर्षों में काफ़ी दुखाया, मेरे अंदर ये बुरी आदत थी, आज मैं वचन देता हूँ, आपका बेटा हूँ कि आज से ये कार्य मैं नहीं करूँगा, वचन देता हूँ। जैसे आप यह शब्द बोलेंगे, देखिए कि माँ बाप के चेहरे पे वो दीपक जलेगा जो करोड़ों दीपक जलाने पे प्रकाश नहीं होता, वो चेहरे पे तेज आ जाएगी, वो उष्मा आ जाएगी। यही असली दीपावली होगी। यही चाहता हूं। जय श्री राम।